नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, आप सभी लोग देख रहे हो अपना ट्रस्टेड यूट्यूब चैनल। तो आप सभी लोग का बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों आप सभी लोगों के लिए एक बहुत ही बड़ी खबर लेकर आया हूं। एमपी के यानी कि मध्य प्रदेश राज्य के 10वीं और 12वीं क्लास की जो पूरक परीक्षाएं हैं, जो सप्लीमेंट्री एग्जाम है, उनके जो फॉर्म है वो कल शाम से यानी कि चार तारीख चार अगस्त को शुरू हो चुके थे। हम थोड़ा सा लेट हो चुके हैं दोस्तों, लेकिन आप लोगों को खबर देना बहुत जरूरी है कि एमपी के जो सप्लीमेंट्री एग्जामिनेशन है 10वीं और 12वीं क्लास के वो शुरू हो चुके हैं। इस वीडियो के अंतर्गत मैं आपको लाइव एक फॉर्म भर के दिखाऊंगा, साथ ही ये भी बताऊंगा कि किस किस सब्जेक्ट के कितनी फीस आप लोगों को कटेगी। साथ ही दोस्तों आपसे गुजारिश होगा, डिटेल में चर्चा करेंगे, उससे पहले आपसे गुजारिश होगा चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन ऑल कर लें, वीडियो को लाइक कर दें, दोस्तों के साथ जितना हो सके शेयर कर दीजिए। तो दोस्तों मैं आपको लेके आ चुका हूं ऑफिशियली वेबसाइट पे। यहाँ पे आप लोग दूसरे नंबर पे ही देख पा रहे होंगे। कल तक यहाँ पे 2019 का सेशन दिखा रखा था, लेकिन आज 2020 का सेशन ओपन हो चुका है। आप लोगों को सबसे पहले जैसे इस लिंक को खोलोगे, सप्लीमेंट्री सेलेक्ट करना है आपको, यहाँ पे क्लास सेलेक्ट करनी है। जिस भी क्लास में आप लोगों की सप्लीमेंट्री है, एग्जामिनेशन में मेन एग्जाम सेलेक्ट, आपको साल सेलेक्ट करना है 2020 का। उसके बाद दोस्तों आप लोगों को यहाँ पे अपना रोल नंबर डालना होगा। जो भी आप लोगों का टेंथ या ट्वेल्थ क्लास का रोल नंबर है वो रोल नंबर आप लोगों को यहाँ पे पुटअप करना होगा। उसके बाद दोस्तों जो भी यहाँ पे कैप्चा दिया है उस कैप्चा कोड को आपको फिल करना है। कैप्चा कोड को फिल करने के बाद दोस्तों जैसे ही आप लोग इस फॉर्म को सबमिट करेंगे, तो मैं आपको एक बार लाइव दिखा रहा हूँ, आप लोग भी इसी प्रकार से कोशिश कर सकते हैं। जैसे ही आप दोस्तों सबमिट करेंगे, आप लोगों का जो भी डिटेल्स होंगी वो सामने ओपन होकर आ जाएगी। अब आपको नीचे ये चेक बॉक्स पे क्लिक करना होगा। यहाँ पे आपके जितने भी सब्जेक्ट में सप्लीमेंट्री होगी वो सभी सब्जेक्ट्स एक के ऊपर एक यहाँ पर लिख कर आ जाएंगे। आपको इस सब्जेक्ट के ऊपर टिक लगाना होगा। उसके बाद जैसे ही आप लोग सेव बटन पर क्लिक करेंगे, सेव बटन पर क्लिक करने के बाद आप लोगों का फॉर्म कुछ इस प्रकार से सेव हो जाएगा। आप लोगों को एप्लीकेशन नंबर कॉपी करके रखना होगा क्योंकि बाद में काम आएगा। एप्लीकेशन नंबर में कुछ भी नहीं है, आपका रोल नंबर से पहले एक एस लगा दिया है। उसके बाद दोस्तों आप लोगों को जाना है प्रोसीड टू पे में। मैं आपको बता दूं फीस थी तो दोस्तों पर सब्जेक्ट तीन सौ पचास रुपये की फीस प्लस आप लोगों को पच्चीस रुपये का पोर्टल चार्ज देना होगा। अगर आप दो सब्जेक्ट के लिए अप्लाई करते हैं तो सात सौ रुपये की फीस प्लस पच्चीस रुपये पोर्टल चार्ज आप लोगों को यहाँ पर देना होगा। तो दोस्तों इसी हिसाब से आप लोगों की फीस यहाँ पर भरी जाएगी, चाहे टेंथ हो चाहे ट्वेल्थ, आप लोगों को यही फीस पे करनी है। पे करने के लिए दोस्तों आपको प्रोसीड करना होगा। आप लोग सिटीजन से या कियोस्क से किसी से भी पेमेंट कर सकते हैं, जो भी आप लोगों के पास अवेलेबल हो। हम फिलहाल इसकी आप लोगों की जो नेट बैंकिंग है उससे पेमेंट करके दिखाते हैं। एक बार मैं आपको पेमेंट कंफर्म करा देता हूं। तो दोस्तों मेरी पेमेंट सक्सेसफुल कंप्लीट हो चुकी है। अब जैसे ही आप लोग दोबारा से अपने स्टेटस चेक करने के लिए क्लिक करोगे, यहाँ पे आप लोगों की जो रिसिप्ट होगी वो आप लोगों को बन के मिल जाएगी, जिसमें आप लोगों को यहाँ एक बार कोड भी मिलेगा। आप लोगों की रिसिप्ट कंफर्म हो चुकी है, आप लोग देख पा रहे होंगे यहाँ की फीस पे हो चुकी है। तो दोस्तों इसी प्रकार से आप लोगों को अपनी फीस भी पे करनी होगी। इसका एक प्रिंट आउट आप लोग ले लीजिए। प्रिंट आउट लेने के बाद आपको उस प्रिंट आउट को और अपने पास रख लेना है, क्योंकि आने वाले समय में आप लोगों के जो एडमिट कार्ड होंगे वो तो आपके रोल नंबर से ही निकलेंगे दोस्तों। तो यहाँ पर उम्मीद करता हूँ दोस्तों आप लोगों को मालूम चल गया होगा कि इस प्रकार से आप लोग को फीस भरनी है, क्या आप लोगों की फीस रहेगी, हर विषय के लिए आपको मैंने बता दी दोस्तों। आपसे गुजारिश होगा वीडियो को लाइक करके दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए और इसी प्रकार की लेटेस्ट खबर सबसे पहले पाने के लिए तुरंत चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन ऑल कर लीजिए।